कुंभ मेला 2019 जिसे दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक मेला कहें तो कुछ गलत नहीं होगा। यही कारण है कि इसकी साक्षी बनने के लिए देश ही नहीं बल्कि विदेशों से भी भारी तादाद में लोग पहुंचते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रताप है और आप देख रहे हैं न्यू इन्वेस्टिगेशन 007। कुंभ हर चौथे साल नासिक, इलाहाबाद, उज्जैन और हरिद्वार में बारी बारी से होता है। हरिद्वार में कुंभ गंगा नदी के किनारे, नासिक में गोदावरी नदी के तीरे और उज्जैन में नर्मदी नदी के किनारे कुंभ महोत्सव आयोजित होता है। और इस बार कुंभ का मेला लगा है संगम नगरी प्रयागराज में, जो सभी कुंभ स्थलों में से सबसे खास है। जानते हैं क्यों? क्योंकि प्रयागराज में गंगा, यमुना और सरस्वती तीनों के संगम स्थल यानी त्रिवेणी में कुंभ मेला लगा है। पहले शाही स्नान के साथ ही 15 जनवरी 2019 से प्रयागराज कुंभ मेला का आगाज हो जाएगा। प्रयाग में ही क्यों खास है कुंभ? यूँ तो कुंभ प्रयाग के अलावा हरिद्वार, नासिक और उज्जैन में भी लगता है, लेकिन कुंभ का जितना महत्व प्रयागराज में है उतना कहीं नहीं। इसके पीछे त्रिवेणी के तट पर कुंभ का आयोजन होना तो एक कारण है, इसके अलावा भी कुछ है जो प्रयागराज में कुंभ को खास बनाता है। दरअसल माना जाता है कि प्रयागराज में जहां पर कुंभ मेले का आयोजन होता है, वही ब्रह्मांड का उद्गम भी हुआ था और वहीं पर पृथ्वी का केंद्र भी है। मान्यता है कि ब्रह्मांड बनाने से पहले ब्रह्मा जी ने इसी स्थान पर अश्वमेध यज्ञ किया था। इस यज्ञ के सबूत के तौर पर दशाश्वमेध घाट और ब्रह्मेश्वर मंदिर यहाँ पर मौजूद है, जिन्हें यज्ञ के प्रतीक के रूप में देखा जाता है। कुंभ मेले के दौरान कई शाही स्नान होते हैं। इस बार आठ शाही स्नान हैं, जिनमें सबसे पहले 15 जनवरी यानी कि आज शाही स्नान होगा और इसी के साथ हो जाएगा कुंभ मेला 2019 का आगाज भी। शाही स्नान में सबसे पहले अखाड़ों से जुड़े साधु संत ही स्नान करते हैं। इन अखाड़ों के स्नान के बाद ही आम लोगों को स्नान करने की इजाज़त होती है। कहते हैं शाही स्नान के शुभ मुहूर्त पर ही डुबकी लगाने से अमर होने का वरदान हासिल होता है। यही कारण है कि कुंभ के शाही स्नान के दौरान डुबकी लगाने की होड़ लोगों में देखने को मिलती है। 15 जनवरी से 4 मार्च तक चलेगा कुंभ। कुंभ मेला 2019 15 जनवरी मकर संक्रांति से शुरू होगा और 4 मार्च महाशिवरात्रि तक चलेगा। इस दौरान आठ शाही स्नान होंगे। पहले शाही स्नान 15 जनवरी 2019 को है तो आखिरी शाही स्नान 4 मार्च को होगा और इसी दिन कुंभ मेला का समापन भी हो जाएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। फिर मिलेंगे।